आदाब दोस्तों, मैं हूँ शहजाद आलम बर्नी, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज मैं अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा है प्रयागराज में बुल्डोज़र के द्वारा की गई कार्रवाई को लेकर के इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस, जो फॉर्मर चीफ जस्टिस हैं, उसकी तरफ से एक बयान आया है। 10 तारीख को एक घटना होती है प्रयागराज के अंदर, जबकि देश भर के अंदर जुमा के रोज़ 10 तारीख को प्रदर्शन होते हैं। प्रदर्शन की वजह बना नुपुर शर्मा का बयान, बीजेपी की प्रवक्ता, जिन्होंने 27 मई को टाइम्स नाउ की एक डिबेट में प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के विवादित टिप्पणी की। इस टिप्पणी पर कार्रवाई की मांग की गई। पहले 3 तारीख को एक प्रदर्शन कानपुर में हुआ, उसके बाद 10 जून को प्रदर्शन हुए देश भर के अंदर। उसी में से एक जगह थी प्रयागराज। प्रयागराज में भी प्रदर्शन हुए। उस प्रदर्शन में हिंसा भड़की और उस हिंसा का मुख्य आरोपी बना दिया वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के नेता जावेद मोहम्मद को। उनकी बेटी जेएनयू में पढ़ती है, आफरीन फातिमा उसका नाम है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो वीमेंस कॉलेज है उसकी प्रेसिडेंट वो पहले रह चुकी है। लेकिन 12 जून को बुल्डोज़र की कार्रवाई की जाती है। जो घर था, जो घर जावेद मोहम्मद की पत्नी के नाम था, परवीन फातिमा के नाम जो घर था, उस घर को ढा दिया जाता है। बाकायदा प्राधिकरण की तरफ से नोटिस आता है कि जावेद मोहम्मद का घर जो है वो इलीगल है और उस इलीगल घर के निर्माण को ध्वस्त किया जाएगा। लेकिन उससे पहले की जो हाउस टैक्स की रसीद है वो घर उनकी पत्नी परवीन फातिमा के नाम है, जो परवीन फातिमा के पिता ने अब से 20 साल पहले उन्हें गिफ्ट में दिया था। सवाल उठने लगे कि यदि घर पत्नी के नाम है तो आप किसी आरोपी की पत्नी का घर किस तरह से आप ध्वस्त कर सकते हैं। हालाँकि किसी भी ध्वस्तीकरण के लिए देश के अंदर जो है दो मुख्य बातें होती हैं कि अगर किसी का भी कोई भी बिल्डिंग का ध्वस्तीकरण होना है तो उसके लिए दो कंडीशंस का होना ज़रूरी होता है। पहली कंडीशन के घर या कोई भी निर्माण जो है वो सरकारी ज़मीन पर यदि हुआ है और इलीगल तरीके से हुआ है तो उसको ध्वस्त किया जा सकता है, लेकिन ज़मीन अगर सरकारी है। दूसरा है कि यदि आपराधिक पैसे से जो है उसका निर्माण किया गया है, आपराधिक जो एक्टिविटीज़ हैं उससे पैसा इकट्ठा करके निर्माण किया गया हो, लेकिन यदि वो साबित हो जाए तब ये बात मानी जाती है कि साबित हो जाए कि आपराधिक पैसे से बनाया गया है तो उसका ध्वस्तीकरण हो सकता है। उसके अलावा ध्वस्तीकरण का जो है कोई तरीका नहीं है, उसके लिए आपको कोर्ट में जाना पड़ता है। लेकिन कोर्ट जाने की आजकल उत्तर प्रदेश में ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली बुलडोज़र आता है, किसी के भी ऊपर चढ़ा दिया जाता है। इसी को लेकर के इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस गोविंद माथुर का बयान आया है। जस्टिस गोविंद माथुर ने कहा है कि प्रयागराज में जावेद मोहम्मद का घर गिराना पूरी तरह से गैर कानूनी है, यहाँ कोई तकनीकी मामला नहीं है, यह मामला कानून का है और यह सवाल कानून का है कि क्या घर का ध्वस्तीकरण होगा या नहीं होगा, ये कानून तय करेगा।
अब ऐसे में सवाल ये बनता है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश की तरफ से बयान आ गया है कि जो काम हुआ है वो पूरी तरह से गैर कानूनी है, चूँकि घर जो है वो परवीन फातिमा के नाम है, हाउस टैक्स जो है वो परवीन फातिमा के नाम है। और एक और इस पर बड़ा सवाल ये उठता है कि यदि ये इलीगल था घर तो फिर सरकार उनसे हाउस टैक्स क्यों वसूल रही थी? कैसे कोई इलीगल निर्माण के लिए हाउस टैक्स वसूल सकता है? ये सबसे बड़ा सवाल है। आप इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं, अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी इंस्टा, ट्विटर और फेसबुक पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।